राम राम सारे भाइयों ने, मैं विजेंद्र खरखोदा आपका स्वागत करता हूं हमारे Lohe ka Jugaad YouTube channel पर। दोस्तों आज मैं किसान भाइयों के लिए वीडियो बना रहा हूं, आपको दिखाऊंगा आप अपनी मशीनें खड़ी करने के लिए, कृषि यंत्र मशीनें खड़ी करने के लिए टिन शेड बनवा सकते हैं। कोई भी मशीन हो, कितनी भी बड़ी मशीन हो दोस्तों, इसमें गेहूं काटने की मशीन हो या धान, या आप अपने खेत में से ट्रैक्टर में अनाज लेके आओ तो इसके नीचे खड़ा कर सकते हो आराम से। मंडी में ले जाने का टाइम नहीं बचे तो। दिखाने आपको तीन डेढ़ का ये हमारा पाइप है। ये हमने सत्रह पाइप मंगाए हैं। ये तीन इंची का चौड़ा है और डेढ़ इंची का मोटा है। ये हमने सत्रह पाइप मंगाए हैं। देखो बीस फुट लंबा पाइप है और बीस के जी का इसमें वजन है। बीस किलो का ये एक पाइप पड़ता है। ये मात्र चौदह सौ रुपये का एक पाइप पड़ेगा हमारे यहाँ, आपके वहाँ पता नहीं। ये हमारी दोस्तों चद्दर है, आपको दिखा रहे हैं। ये एस आर कंपनी की हमने चद्दर मंगाई है। ये सोलह फुटी और दस फुटी चद्दर मंगाई है। हमारा सेट बनेगा सत्ताईस बाई सत्ताईस का सेट बनेगा। बीच में कोई सपोर्ट नहीं होगी और ऊंचाई होगी सोलह फुट की। आपको दिखाएंगे कैसे हम बनाएंगे दोस्तों। ये देखो दोस्तों, ये हमारे पाइप और चद्दर है। किसान भाई बनवा सकते हैं अपनी कृषि यंत्र मशीनें खड़ी करने के लिए, या फैक्ट्री में या डेयरी में भैंसों की। दोस्तों अच्छा जुगाड़ है और जल्दी बन बन के रेडी हो जाएगा। अपनी मशीनें बचाने के लिए
बरसात से बचा सकते हो दोस्तों। अच्छा जुगाड़।
ये दोस्तों हमने कैंची बनाई है। इसमें हमने पीछे से दो फुट ऊंचा उठाया इसको और आगे से हमने पाइप मिला दिया है, जैसे ए फोर अप्पल होता है। देखो ये हमने डेढ़ इंच एंगल लगाया। इसमें से हम दीवार में से नटार नटार पार करेंगे चार सूत का, इसलिए हमने एंगल लगाया पीछे। ये देखो दोस्तों हमने इसमें टुकड़ा भरा है। ये हमारे मिस्त्री भाई लगे हैं। ये देखो इस तरह हमने इसमें टुकड़ा भर दिया सभी में। हमने ये तीन कैंची बनाई है। देखो ये हमने कैंची सेट कर दिया इसमें।
ये आपको दिखा रहे हैं, बीच में कोई सपोर्ट नहीं है। और सत्ताईस फुट, सत्ताईस बाई सत्ताईस का ये शेड बना रहे हैं हम। ये देखो इस तरह हमने ये छत पे पानी उतारा है, भाई साहब ने छत पे पानी उतरवाया है। आप भी अपनी मशीन खड़ी करवाने के लिए शेड बनवा सकते हो। इसमें आप अपना ट्रैक्टर खड़ा करना चाहते हो ट्रैक्टर खड़ा कर सकते हो, या अपनी गाड़ी खड़ी करना चाहते हो, या कृषि यंत्र मशीनें कोई भी खड़ी करना चाहते हो इसके नीचे खड़ी कर सकते हो आराम से। ये देखो दोस्तों, हमने तीनों कैंची लेवल में अच्छी तरह सेट कर दिया। ये देखो ये एंगल आपको दिखा रहे हैं। देखो इस तरह हमने दीवार पे, इस तरफ दीवार नहीं थी और उस तरफ दीवार है। देखो उस तरह हमने नट आर पार किया, इसमें से चार सूत का नट, और इसमें नीचे हमने नीचे से पार किया है। ये पाइप लगा जो हमारा नीचे, आंधी तूफान आए कोई दिक्कत नहीं है। अच्छी तरह हमने इसमें सेट किया है। सोलह फुट की ऊंचाई पे हमारा शेड बन रहा है। आप कृषि यंत्र मशीनें खड़ी करने के लिए अच्छा जुगाड़ है दोस्तों। ये देखो दोस्तों, हमने ये पाइप जोड़े हैं, इस तरह जोड़े। देखो ये तीन डेढ़ का पाइप, ये सत्ताईस फुट लंबे हमने पाइप किए हैं। ये हमारे छह पाइप जोड़े हमने, ये हम इसमें अब लगाएंगे पाइप। ये देखो नीचे से आपको दिखा रहे हैं, इस तरह हमने सेट की है अपने कैंची। ये छत पे पानी उतारा है। ये देखो इसमें आप खेत में से गेहूं लेके आओ या धान लेके आओ, सीधा इसके नीचे खड़ा कर सकते हो, जो मंडी में ले जाने का टाइम नहीं बचे तो शाम को। ये देखो दोस्तों, इस तरह हमने इसमें जाल बना दिया पूरा, और इसमें हमने पाँच पाँच साढ़े पाँच पाँच फुट का खाना किया तैयार। ये सत्ताईस फुट लंबा, सत्ताईस बाई सत्ताईस का हमारा शेड बन रहा है। बीच में कोई सपोर्ट नहीं, छत पे हमने सपोर्ट लगाई है और दीवारों पे सपोर्ट लगाई है। ये कृषि यंत्र मशीनें खड़ी करने के लिए भाई बनवा रहे हैं। देखो इस तरह हम बना रहे हैं। देखो ये देखो हमने पाइप इस तरह हमने पाइप भरे हैं ये कैंची पे, और छत पे हमने ढलान किया इसका। ये देखो नीचे से देखो दोस्तों, आप भी बनवा सकते हो अपनी कृषि यंत्र मशीनें बरसात से बचाने के लिए। टिन शेड प्रोफाइल शीट का रूफ शेड आप भी बनवा सकते हो। देखो ये देखो दोस्तों, हमने चद्दर इस पे लगाना चालू कर दिया है। ये हमने चद्दर रख दी इसके ऊपर। ये हम पहले सोलह फुटी लगाएँगे, आगे सोलह फुटी और पीछे दस फुटी। ये देखो इस तरह ये आपको टीन सेट करके दिखाएँगे एक बार। दोस्तों आप भी बनवा सकते हो अपनी कृषि यंत्र मशीनें खड़ी करने के लिए। अच्छा ये देखो दोस्तों, ये इसमें हम पेच मारेंगे। ये पचपन नंबर का पेच है, दो इंची पेच बोलते इसको। ये एचपी कंपनी का हमने सकरू लिया है दोस्तों, इसको चाइनीज पेच भी बोल सकते हैं। ये ड्रिल मशीन से हम लगाएँगे, एक बार दिखाएँगे आपको कैसे लगाएँगे। देखो ये देखो दोस्तों, इस तरह हम लगाएँगे। ये हम ड्रिल मशीन से लगा रहे हैं। इस, इस तरह हम सभी चादर कस देंगे। ये ऊपर नीचे सभी पेच खड़ी नाली पे पेच मारे तो पानी आने का डर नहीं रहता। नीचे पेच मारोगे या किसी मिस्त्री से आप मरवाओगे तो उसमें पानी आने का डर रहता है दोस्तों। ये देखो सभी पेच हमने खड़ी नाली पे मारा है, दो इंची पेच। ये देखो आपको दिखा रहे हैं, देखो सभी। ये दोस्तों हमने आगे की चादर कस दी है और अब पीछे की कसेंगे हम। ये हमने सोलह फुट की चादर कस दी है आगे की। ये देखो, ये दिखा रहे हैं आपको। देखो ये देखो सभी पेच हमने खड़ी नाली पे मारा है, कोई भी पेच नीचे नहीं मारा। ये देखो दोस्तों, ये हमारा शेड बन के रेडी हो गया है। ये हमने देखो पीछे की चादर भी लगा दी है और सभी पेच हमने खड़ी नाली पे पेच मारा है, कोई नीचे पेच नहीं मारा। ये हमने बराबर में फाइबर की चादर लगाई है। ये हरी फाइबर लाइनिंग वाली फाइबर है। देखो ये हमारा शेड बन के रेडी हो गया कंप्लीट। एक बार ऊपर जाके दिखाएँगे। देखो इस तरह हमने पेच मारे फाइबर में और ये ऊपर से हमने पेच मारे। देखो ये इस तरह हमने जोड़ मिला है, अच्छी तरह चादर का जोड़ मिला है। इस पर हमने एक फुट चादर चढ़ा दी है और दीवार से हम आपको दिखाएँगे। इस तरह हमने दीवार से मिला दिया, देखो अच्छी तरह मिला रखा है और सभी पेच खड़ी नाली पे मारा है। ये देखो दोस्तों, ये सत्ताईस बाई सत्ताईस का हमने शेड बनाया है। आप भी बनवा सकते हो, मात्र अस्सी हज़ार रुपये में ये शेड बनवा सकते हो दोस्तों, मात्र अस्सी हज़ार रुपये, केवल अस्सी हज़ार रुपये में माल समेत। हमारे यहाँ डेढ़ सौ रुपये या एक सौ तीस रुपये का रेट स्क्वायर फुट का रेट लेते हैं हम। आपके वहाँ पता नहीं, आप पता कर सकते हो या माल लेके आ सकते हो दोस्तों। चौदह सौ रुपये का पाइप पड़ेगा और सोलह फुट की चादर पड़ेगी पच्चीस रुपये की और दस फुट की चादर पड़ेगी पंद्रह सौ रुपये की। इस तरह हमने देखो नीचे से आपको दिखा रहे हैं, आप भी बनवा सकते हो अपनी कृषि यंत्र मशीनें खड़ी करने के लिए या फैक्ट्री के लिए या डेयरी, भैंस की डेयरी के लिए, किसी भी चीज़ के लिए बनवा सकते हो दोस्तों। जिसको आप छावा करना चाहते हो, रूफ शेड हमने ये बनाया है प्रोफाइल शीट का और ये हमने आगे फाइबर लगाई है कैंची पे। ये देखो इस तरह हमने डिजाइन भी काटा इसमें, आगे की तरफ हमने डिजाइन काटा है, पीछे की तरफ हमने डिजाइन नहीं काटा, पीछे की तरफ प्लान चादर लगाई है। और ये आगे की देखो आपको जूम करके दिखा रहे हैं, ये हमने गुलाई काटी है चादर में डिजाइन जो अच्छा दिखे। और दोस्तों देखो इस तरह हमने इस अच्छी तरह चादर मिलाई है नीचे से। दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना कैसा सेट बनाया है, कैसा नहीं, काम अच्छा किया नहीं किया। दोस्तों आप भी बनवा सकते हो अपनी कृषि यंत्र मशीनें खड़ी करने के लिए। Roof shed, tin shed, कैची वाला शेड, बीच में कोई सपोर्ट नहीं। सोलह फुट की ऊंचाई पे हमने ये शेड लगाया है और सत्ताईस बाई सत्ताईस का ये शेड बनाया है। देखो देखो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें दोस्तों, और कमेंट करके ज़रूर बताना कैसा सेट बनाया दोस्तों।